दोस्तों स्वागत है आप सभी का agri masti यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों bsc agriculture 1st semester का एक बहुत ही तड़कता भड़कता सा टॉपिक AGRONOMY सब्जेक्ट का seed and it's sowing यानी बीज एवं उसकी बुआई का वीडियो लेक्चर लेकर के आया हूं। और आप सभी छात्रों को बता दूं कि जितने भी bsc agriculture 1st semester के स्टूडेंट हैं, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हो, अगर आपके यूनिवर्सिटी में सिलेबस आईसीआर वाला चलता है तो आपके लिए ये वीडियो वरदान साबित होने वाला है। और ये वीडियो का पर्पज सिर्फ सेमेस्टर एग्जाम ही नहीं, सेमेस्टर एग्जाम तो चुटकियों से आप हल कर देंगे प्रश्नों को, साथ ही साथ जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होंगे इन्हीं सबसे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो मैं वीडियो को शुरू करूंगा और आपको, अ, AGRONOMY का जो बहुत बढ़िया टॉपिक है बीज एवं उसकी बुआई, इस टॉपिक इस सब्जेक्ट से जितने भी आपके सवाल पूछे जाते हैं छोटे से लेकर बड़े तक, लघु से लेकर दीर्घ तक, सभी सवालों का जवाब यानी सभी टॉपिक को हम बिल्कुल साधारण भाषा में आपकी भाषा में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आप लोग क्या करना है, आप लोग ने वीडियो में बने रहिएगा, ठीक है। तो फिलहाल मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो AGRONOMY का ये चैप्टर, ये टॉपिक है, इसको बनाने में काफ़ी मेहनत लगा है, तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा, ये आपके फ़ायदे के लिए बता रहा हूँ। चलिए फर्स्ट स्लाइड पे हम लोग पहुँच गए हैं और यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे seed and it's sowing chapter का नाम लिखा हुआ है और definition of seed यानी बीज का परिभाषा। तो दोस्तों बीज के बारे में कुछ भी जानने से पहले सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि आखिर बीज कहते किसे हैं या फिर बीज होता क्या है, उसका परिभाषा ही जान लेते हैं। और हाँ, आपको बता दूं ये जो वीडियो लेक्चर है ये आपको हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में मिलेगा, ठीक है। फिलहाल मैं ज़्यादातर हिंदी भाषा का प्रयोग करूंगा ताकि जितने भी हिंदी वाले स्टूडेंट हैं, क्योंकि मेरे पास मेरे चैनल पे मोस्टली हिंदी वाले स्टूडेंट हैं, तो उन लोगों को काफ़ी मदद मिलने वाला है। तो बीज का परिभाषा क्या होता है, टॉपिक बात करते हैं। देखिए बीज का उपयोग तथा वनस्पति शास्त्र के आधार पर अलग-अलग तरह से परिभाषित किया जाता है। तो ये परिभाषा नहीं हुआ, यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जो बीज है उसको यूटिलाइजेशन के बेसिस पे या फिर जो AGRONOMY का जो वनस्पति शास्त्र है उसके हिसाब से इसको अलग-अलग तरह से परिभाषित किया जाता है। क्योंकि जिस फसल में बीज नहीं होता, फॉर एग्जांपल केला, उसके बीज को क्या कहते हैं, उसको उसके बीज को कैसे परिभाषित करेंगे, और जो साधारण जो बीज होता है गेहूं धान का, वो तो आपको पता ही होगा। तो ये उपयोगिता के आधार पर और वनस्पति शास्त्र के आधार पर बीज के अलग-अलग तरह से परिभाषा दिया गया है वैज्ञानिकों द्वारा। फिलहाल हम लोग देखते हैं यहाँ पे पहला परिभाषा जो है, अब आपको ध्यान लगाना है पूरे वीडियो पे, आपको फालतू की चीज़ें नहीं सोचना है। और हाँ, मैं आपको बता दूं, अगर आप ये वीडियो लेक्चर देख रहे हो ना, तो आपके पास पेन और पेपर यानी आपके पास कॉपी कलम होना ज़रूरी है। झट से जाइए, कॉपी कलम लाइए और इन सभी मैं जो सभी बातें बता रहा हूँ बातों को, उनको आप लोग नोट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे पहले बात करूँगा बीज का वानस्पतिक परिभाषा का, ठीक है, यानी, अ, वेजिटेटिव definition of seed.
ये परिभाषा है, ये बीज का परिभाषा है, लेकिन ये क्या कैसा है, ये बीज का वानस्पतिक परिभाषा है, यहाँ आप ध्यान दीजिएगा। तो बीज का वानस्पतिक परिभाषा का वानस्पतिक परिभाषा क्या होता है? तो भंडारण के निषेचन के उपरांत प्राप्त पदार्थ जिसमें एक प्रगुप्त भ्रूण, संचित भोज्य पदार्थ तथा बीजावरण युक्त शरीर होता है और अंकुरण के अनुकूल परिस्थितियाँ मिलने पर एक स्वस्थ पौधे का पौधे का जन्म दे सकता है, बीज कहलाता है। ये मैंने आपको पढ़ के बता दिया, ठीक है। लेकिन आपको इन सभी बातों को समझने के लिए आपके भाषा में समझाऊंगा तो बेहतर होगा। तो आपने सुन लिया यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आपके मोबाइल स्क्रीन पे क्या लिख कर के आ रहा है। अब इसको समझाता हूँ। भंडारण के निषेचन के उपरांत प्राप्त पदार्थ। अब भंडारण के निषेचन के उपरांत प्राप्त पदार्थ पदार्थ का मतलब क्या होता है? जैसे आपको पता है कोई भी फूल होता है, कोई भी फ्लावर होता है, उसमें पोलिनेशन होता है तो फल बनता है, ठीक है। यानी जो फूल होता है उसमें निषेचन के बाद क्या बनता है, फल बनता है। और उस और उससे जो प्राप्त पदार्थ होता है जिसमें एक प्रगुप्त भ्रूण होता है, जैसे आपको पता है सभी बीज में उसका भ्रूण होता है तभी एक नए पौधे का जन्म होता है, ठीक है। तो उपरांत पदार्थ, निषेचन के उपरांत प्राप्त पदार्थ जिसमें एक प्रगुप्त भ्रूण, संचित भोज्य पदार्थ तथा बीजावरण युक्त शरीर होता है। और भ्रूण तो होता ही है बीज में, आपने साधारण तौर पे देखा होगा चना या मटर के बीज जो होता है उस जो हम लोग खाने के लिए यूज़ करते हैं वो तो भोज्य पदार्थ कहलाता है। और हम लोग साधारण सभी धान, गेहूँ, चना, मटर जो भी बीज होता है उसको हम लोग खुद खाते हैं, तो भोज्य पदार्थ भी उसमें हो गया। तथा बीजावरण युक्त शरीर भी होता है। आपने देखा होगा जो चना होता है उस पर एक कवर चढ़ा होता है, मोस्टली मतलब सभी सीड के ऊपर एक उसका सीड कोट होता है जिसको बीजावरण कहते हैं। तो सभी बीज के ऊपर कवर होता है, ठीक है, जिसको बीजावरण कहते हैं। और अंकुरण के अनुकूल परिस्थितियाँ मिलने पर, एक बीज का मतलब यही होता है कि अंकुरण के अनुकूल परिस्थितियाँ मिलने पर एक अपने जैसे नए पौधों को जन्म दे सके, ठीक है, तो वही बीज कहलाता है। और ये बीज का परिभाषा हो गया वानस्पतिक परिभाषा। एक बार फिर से किताबी भाषा वाला पढ़ देता हूँ, यानी भंडारण के निषेचन के उपरांत प्राप्त पदार्थ जिसमें एक प्रगुप्त भ्रूण, संचित भोज्य पदार्थ तथा बीजावरण युक्त शरीर होता है एवं अंकुरण के अनुकूल परिस्थितियां मिलने पर एक स्वस्थ पौधे का जन्म दे सकता है, वह बीज कहलाता है। आप लोग इसको रट्टा मार लीजिएगा, चाहे जैसे याद करिएगा, पहले आप लोग इसको नोट कर लीजिए, फिर उसके बाद आप लोग याद करते रहिएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर और देखते हैं अगला परिभाषा। अगला परिभाषा है, ये भी बीज का ही परिभाषा है, जैसे मैंने आपको पहले बताया, उपयोग के आधार पर और वानस्पतिक विज्ञान के आधार पर इसको अलग अलग तरह से डिफाइन किया गया है। तो वो एक परिभाषा था जो कि वानस्पतिक परिभाषा था, और ये जो परिभाषा है सस्य वैज्ञानिक परिभाषा है, यानी ये जो है ये एग्रोनॉमिकल definition of seed है।
तो चलिए एग्रोनॉमिकल डेफिनेशन भी जान लेते हैं। हम लोगों ने वेजिटेटिव डेफिनेशन पहले देखा इससे। तो देखिए, सस्य वैज्ञानिक परिभाषा होता है बीज का, लैंगिक या वानस्पतिक प्रवर्धित बुआई की सामग्री जो फसल बुआई तथा रोपने का काम आता है तथा बोने के बाद प्रति इकाई क्षेत्र इच्छित पौधों की संख्या देती है, बीज कहलाती है। मैंने आपको किताबी भाषा में पढ़ के बताया और आपको आपके भाषा में बताता हूँ कि ये सस्य वैज्ञानिक परिभाषा का मतलब क्या होता है और ये परिभाषा होता क्या है। तो आप इस परिभाषा को देखिएगा, लैंगिक या वानस्पतिक प्रवर्धित बुआई की सामग्री। यहाँ पे लैंगिक या वानस्पतिक प्रवर्धित बुआई की सामग्री इतना ही समझ लीजिएगा तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। जैसे आपने देखा होगा जिस फसल में ट्रू सीड नहीं होता, जिसमें सत्य बीज नहीं होता, फॉर एग्जाम्पल के लिए आप देख लीजिए गन्ना को, ठीक है। तो गन्ना में बीज नहीं होता धान गेहूं के जैसा, लेकिन फिर भी उसको लगाया जाता है। तो वो क्या होता है, वो एक पार्ट होता है किसी पौधे का, या फिर कई सारे जो पौधे होते हैं, केला होता है, केला को लगाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, साधारण तौर पे उसमें सीड नहीं बनता, लेकिन हम लोग केला का जो रूट सकर होता है उससे हम लोग केला को प्रोपोगेट करते हैं, तो वो भी सीड होगा। तो यहाँ पे कहने का अर्थ यही है कि लैंगिक या वानस्पतिक प्रवर्धित, वानस्पतिक प्रवर्धित का मतलब ही होता है किसी पौधे का पार्ट, ठीक है, जिसको किसी पार्ट के माध्यम से लगाया जाता है। आ, जैसे मैंने आपको बताया, तो लैंगिक या वानस्पतिक प्रवर्धित बुआई की सामग्री जो फसल बुआई रोपने का काम आता है। जैसे मान लीजिए गन्ना जो होता है उसमें तो बीज नहीं बनता, लेकिन जो गन्ना स्वयं होता है, खुद गन्ना होता है, उसको काट करके लगाया जाता है, तो वो बुआई का सामग्री हो गया। तथा बोने के बाद प्रति इकाई इच्छित पौधों की संख्या देता है, तो बीज कहलाता है। और ये कैसा बीज कहलाता है, ये आपका सस्य वैज्ञानिक बीज कहलाता है, ठीक है। तो आपसे पूछा जाए, तो अगर आपसे पूछा जाए कि बीज का वानस्पतिक परिभाषा, तो आप बता दीजिएगा। जो मैं आपको बता दूं कि साधारण जो बीज होते हैं, जैसे धान गेहूं का बीज, वो इसी को फॉलो करते हैं, लेकिन जिसमें ट्रू सीड नहीं होता, या फिर कई सारे पौधे में तो बीज होता है फिर भी उसको आ, उसमें क्या किया जाता है, उसके किसी पार्ट को लगाया जाता है, ठीक है। तो आप लोग ऐसे मान लीजिएगा। और यहाँ पे हो गया आपका एग्रोनॉमिकल डेफिनेशन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है दाना। हाँ हाँ वही दाना, जैसे साधारण दाना होता है। आ, तो दाना का परिभाषा जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, परीक्षाओं परीक्षाओं में पूछा जाता है, सेमेस्टर परीक्षाओं में, कि बीज और दाना ये जो दोनों शब्द है अपने आप में एक दूसरे से कुछ हद तक जुड़ा हुआ है और कुछ कुछ हद तक जो है ये डिफर है। तो बीज और दाना में अंतर बराबर पूछा जाता है, हर बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, या फिर बीज का परिभाषा पूछ देगा या फिर दाना का परिभाषा पूछ देगा। तो बीज का परिभाषा मैंने आपको बताया, अब दाना का परिभाषा आप लोग सुन लीजिए, देख लीजिए और समझ लीजिए। यहाँ पे दाना, जिसको इंग्लिश में ग्रेन कहा जाता है, इतना तो सभी को पता होगा। और नेक्स्ट है घास कुल के पौधों का साधारण फल जिसमें फल भीति तथा बीज भीति चिपक कर एक भिन्न परत परिकार्य बना लेता है, दाना कहलाता है। आप इसको समझ लीजिए कि घास कुल के पौधों का साधारण फल जिसमें फल भीति तथा बीज भीति चिपक कर एक परत परिकार्य बना लेता है, दाना कहलाता है। इतना तो समझ में आ गया होगा। घास कुल के साधारण पौधे जिसके फल भीति और बीज भीति आपस में चिपक कर एक अलग या भिन्न परत परिकार्य बना लेता है, दाना कहलाता है। ठीक है, और इसके उदाहरण तो मैंने आपको शुरू में बताया था, जैसे गेहूं हो गया, जौ हो गया, मक्का हो गया, ये सभी के सभी क्या है, दाना है। अब दोस्तों यहाँ पे एक टर्म आता है बीज और दाना, दाना और बीज। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या सभी दाना बीज होता है या नहीं होता है, सोचकर बताइएगा, क्या सभी दाना बीज होता है या नहीं होता है। चलिए मैं बताता हूँ। जो सभी दाना होता है वो बीज नहीं होता है, क्योंकि कुछ दाना, अब मान लीजिए कि आपके पास गेहूं है, तो ऐसा नहीं कि आप उस गेहूं को खेत में बोएंगे तो सभी गेहूं जो है वो अंकुरित होगा ही। तो इस तरह से आप समझ लीजिए सभी जो दाना होता है वो बीज नहीं होता है। अगर गेहूं सड़ गया या फिर कोई अदर क्रॉप का सीड ले लीजिए, ग्रेन ले लीजिए, जैसे मटर ले लीजिए, और जैसे आपको पता है उसको बोने पे उसका अंकुरण नहीं होगा, फिर भी वो दाना ही कहलाएगा, भले उसका अंकुरण हो या नहीं हो, वो दाना ही कहलाएगा। लेकिन बीज हम लोग उसे कहते हैं जो अंकुरित हो और अपने जैसे नए पौधों को जन्म दे। तो अगर आपसे पूछा जाए क्या सभी बीज, सॉरी, क्या सभी दाना बीज होते हैं, तो नहीं होते हैं। सभी दाना जो होते हैं वो बीज नहीं होते हैं। और वहीं अगर आपसे पूछ दिया जाए इस प्रश्न को पलट करके कि क्या सभी बीज दाना होते हैं, सिंपल सा जवाब होगा हाँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे गेहूँ, जौ, धान, मक्का का अगर बीज हो तो हम लोग उसको दाना कह सकते हैं। ठीक है, यानी सभी बीज जो होता है वो दाना होता है अपने आप में, लेकिन सभी जो दाना होता है वो बीज नहीं होता है। दोस्तों अगर मैं आपको कहूँ कि सभी साधारण जो बीज होते हैं वो दाना होते हैं तो कहिएगा आप हाँ, और सभी दाना जो बीज होते हैं तो वो कहिएगा नहीं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है बीज से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली। और मैं आपको बता दूं यहीं पे ये वीडियो लंबा होने वाला है और लंबा जितना होगा उतना ही ज़्यादा आपके फ़ायदे के लिए है। तो मैं जब लंबा वीडियो बना सकता हूं तो आप लोग देख भी लीजिएगा, ठीक है। वीडियो को छोड़कर नहीं जाना है, ये आपके फ़ायदे के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद AGRONOMY का तो बिल्कुल चुटकी में आप इन बीज से संबंधित सभी प्रश्नों को सॉल्व करिएगा, मैं गारंटी करता हूँ। वीडियो को नहीं छोड़ना है, आपके लिए आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, इसको आप ध्यान में दिमाग में बैठा लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बीज से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली। यहाँ पे देखिए गुणवान बीज यानी क्वालिटी सीड, ये क्या है, एक अपने आप में शब्दावली है। अब आपसे पूछा जाए क्वालिटी सीड किसे कहते हैं या फिर गुणवान बीज क्या होता है या किसे कहते हैं, तो आप क्या जवाब दीजिएगा। अगर आपसे पेपर में पूछ लिया जाए शॉर्ट क्वेश्चन में तो आपको जवाब देना होगा आपको जवाब दीजिएगा, थोड़ा चेंज कर लें इसका कलर। देखिए, अगर क्वालिटी सीड पूछा जाए, quality seed, what is quality seed, ठीक है, या फिर गुणवान बीज क्या है, तो शुद्ध बीज जिनकी अंकुरण क्षमता अधिक हो, जो बीमारी, कीट, खरपतवारों के बीज, अन्य फसलों का बीज व अन्य बाहरी अक्रिय पदार्थों से मुक्त हो, क्वालिटी सीड कहलाता है। अब जैसे साधारण तौर पे आपको पता होगा क्वालिटी का मतलब क्या होता है, जैसा आप चाहते हैं, जो अपने आप में बढ़िया हो, और ऐसा बीज जिसमें कोई बीमारी ना हो, कोई अदर मटेरियल ना हो, खरपतवार ना हो, ठीक है, जो बढ़िया से अंकुरित हो जाए, जिसमें बाहरी अक्रिय पदार्थ ना हो, कोई अन्य दूसरा क्रॉप का सीड उसमें मिक्स ना हो, तो अपने आप में क्या होता है, क्वालिटी सीड होता है। ठीक है, क्वालिटी सीड क्या होता है, जिसमें खरपतवार का बीज ना हो, कोई बाहरी अक्रिय पदार्थ ना हो, ठीक है, इसका अंकुरण क्षमता अधिक हो, वो क्या है, वो क्वालिटी सीड है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है दोस्तों बीज की भौतिक शुद्धता यानी फिजिकल प्योरिटी ऑफ सीड। ये जो है टॉपिक, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ फिजिकल प्योरिटी ऑफ सीड यानी बीज की भौतिक शुद्धता, ये बहुत ही समझिए कि ये ट्रेंडिंग टॉपिक है किसी सभी यूनिवर्सिटी के लिए। सभी यूनिवर्सिटी में जो है इससे सवाल पूछे जाते हैं और मैं आपको बता भी दे रहा हूँ, आप चुटकियों में सोल्व करेंगे प्रश्न को। तो चलिए बीज की भौतिक शुद्धता क्या होता है इसको हम लोग जान लेते हैं, और इसका सूत्र एक होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है वो भी आपको आगे बताएंगे। तो बीज का भौतिक शुद्धता का बात करें तो बीज का भौतिक शुद्धता क्या होता है, तो बीज अन्य फसलों के बीजों व खरपतवार के बीजों से पूर्णतया मुक्त होना चाहिए। बीजों में कंकड़ पत्थर, फसल अवशेष, मिट्टी व धूल आदि नहीं होनी चाहिए। इस बीज को क्या कहेंगे, देखिए जैसे जिस बीज में खरपतवार व अन्य फसलों के बीज नहीं होना चाहिए, जिसमें कंकड़ पत्थर ना हो, इसमें मिट्टी का अवशेष व धूल का ना हो, उसको हम लोग क्या कहेंगे, बीज की भौतिक शुद्धता। और भौतिक शुद्धता का मतलब ही वही होता है, देखिए गंदगी जो होता है वो दो तरह का होता है, और इसी बेसिस पे देखिएगा तो जो प्योरिटी होता है वो भी दो प्रकार का होता है। जैसे एक होता है दिखने वाला गंदगी, ठीक है, या फिर दिखने वाला शुद्धता। जैसे आपके पास बीज है, देखने में तो शुद्ध लग रहा है, लेकिन उसके अंदर कोई ना कोई बीमारी होता है। जैसे आपको पता है कई सारी बीमारी बीज से भी फैलता है। आपने रोगी फसल के बीज को बोया तो फिर रोगी बीज से जो पौधा अंकुरन होगा वो भी रोगी होगा, तो वो होता है आपका बिना दिखने वाला या अभौतिक, जिसको आप कह सकते हैं, वो जो जो नहीं दिखता है उसको अभौतिक कहते हैं, और जो दिखता है उसको भौतिक कहते हैं। तो यहाँ पे आपसे भौतिक शुद्धता पूछा जा रहा है, तो ऐसा जिसमें दिखने वाला कचरा, और दिखने वाला क्या होता है, दूसरे फसल का बीज होता है, ठीक है, कंकड़ पत्थर होता है और मिट्टी वगैरह होता है, ये सब दिखने वाला गंदगी है। और ये सब अगर ना हो तो उसको, तो उस बीज को हम लोग भौतिक शुद्ध बीज, भौतिक रूप से शुद्ध बीज कहते हैं। और आप देख लीजिएगा कहीं जब आप बीज खरीदने जाते हो तो उसके पैकेट के ऊपर उसका फिजिकल प्योरिटी होता है, जर्मिनेशन परसेंटेज होता है और कई सारी चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा। फिलहाल मैंने आपको समझा दिया कि बीज की भौतिक शुद्धता क्या होता है, ठीक है। साधारण तौर पे जिस बीज में कोई दिखने वाला अक्रिय पदार्थ ना हो, जैसे अन्य फसल का बीज, ठीक है, खरपतवार का बीज या फिर कंकड़ पत्थर, तो वो क्या हो कहलाएगा, वो और बीज का भौतिक शुद्धता कहलाएगा। मैं आशा करता हूँ कि जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको समझ में भी आ रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बीज की शुद्धता, ठीक है। बीज की शुद्धता सूत्र यहाँ पे फिजिकल प्योरिटी ऑफ, सॉरी मैं आपको बता दूँ यहाँ पे जो फिजिकल है वो लिखना छूट गया है, ठीक है। तो बीज की भौतिक शुद्धता का सूत्र क्या होता है, यानी प्योरिटी परसेंटेज क्या होता है बीज का, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे एक सूत्र है जिसको मैं आपको बताऊंगा और इसको समझाऊंगा भी। तो देखिए बीज की शुद्धता प्रतिशत बराबर होता है, ठीक है, यानी physical purity of seed is equal to शुद्ध बीजों का भार बटे में नमूने के लिए लिए गए बीजों का भार गुने सौ। अब दोस्तों मैंने आपको बताया बीज की शुद्धता प्रतिशत बराबर शुद्ध बीजों का भार और बटे में नमूने के लिए बीज लिए गए बीजों का भार गुने सौ। अब आपको मैं ये बताऊंगा कि ये जो सूत्र है इसका आखिरी तात्पर्य क्या है, ये इसका अर्थ है क्या। तो जैसे मान लीजिए आपके पास सौ ग्राम बीज है, ठीक है, आपके पास सौ ग्राम बीज है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपके पास सौ ग्राम बीज है, ये टोटल बीज हो गया, ठीक है। और इसमें आप जब आप इसको देखेंगे, इसमें से छाँटेंगे तो तीस ग्राम जो है वो दूसरे फसल का बीज और दस ग्राम जो है अदर मटेरियल जैसे कंकड़ पत्थर मिल करके, जैसे ऐसा नहीं कि कोई भी बीज हंड्रेड परसेंट प्योर होता है, सभी बीज में आपको कुछ ना कुछ कुछ हिस्सा जो होता है वो वेस्ट होता है। जैसे दूसरे फसल का बीज हो गया, जैसे मान के चलिए आपने गेहूं का बीज को शुद्धता प्रतिशत निकालने के लिए कहीं पे सैंपल निकाला, सौ ग्राम बीज लिया, उसमें तीस ग्राम जो है वो क्या निकल गया, वो दूसरे फसल का बीज निकल गया। जैसे गेहूं में क्या होता है कभी कभी जो खरपतवार का बीज होता है या फिर गेहूं में जौ वगैरह का बीज होता है उसमें मिला हुआ होता है, ठीक है। तो आप मान करके चलिए कि आपके पास टोटल बीज है सौ ग्राम, उसमें से तीस ग्राम जो है वो क्या है, वो दूसरे फसल का बीज है और खरपतवार का बीज दोनों मिलकर के तीस ग्राम है। और उसमें मान करके चलिए कि दस ग्राम जो है उसमें क्या है, मिट्टी है, धूल है या फिर कंकड़ पत्थर है, ठीक है, उतना हो ही जाता है। तो आपके पास कितना बचा, जब सौ में से माइनस करिएगा आप, जब सौ में से आप तीस और दस मिल करके चालीस हो गया, जब सौ में से आप चालीस माइनस करिएगा तो आपके पास बचा साठ, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ, तो यहाँ पे सौ ग्राम आपके पास बीज था और जब आपने इसको, जब आपने इसमें से देखा और इसमें से छँटाई किया तो आपके पास शुद्ध बीज कितना बचा, साठ ग्राम बचा, ठीक है। तो अब मैं बताता हूँ जो साठ ग्राम बच गया उसी को लिखेंगे ऊपर, ठीक है, यानी आपके पास टोटल बीज था सौ ग्राम, ठीक है, और उसके ऊपर लिख देंगे साठ, यानी जिस टाइम आप बीज लिए थे टोटल था सौ ग्राम, यानी नमूने के लिए कितना बीज लिया था आपने, सौ ग्राम लिया था, और उसमें से शुद्ध बीज कितना निकला, शुद्ध बीज निकला साठ ग्राम, और इसके गुने में सौ कर दीजिएगा तो यहाँ पे जो है प्योरिटी परसेंटेज किसी भी सीड का निकल करके आ जाएगा, ठीक है। मैं आशा करता हूँ कि ये सूत्र भी आपको समझ में आ गया होगा। ये चीज़ और आपको समझा दूँ कि आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि आपने तो बहुत सारे लोगों को फॉलो किया होगा रील्स वगैरह देखने के लिए, डांस देखने के लिए, और मुझे भी कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ, मैं डांस वांस नहीं करता हूँ, लेकिन आप लोगों के लिए जो ज़रूरी होता है वो ज़रूर इंस्टाग्राम पे डालता हूँ, तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो प्लीज़ ज़रूर कर लेना, ठीक है। और नेक्स्ट देखते हैं अंकुरन परसेंटेज, जर्मिनेशन परसेंटेज। मैंने आप इससे पहले आपको बताया प्योरिटी परसेंटेज ऑफ सीड, बीज की शुद्धता प्रतिशत, ठीक है। और अब बताऊंगा जर्मिनेशन परसेंटेज या फिर अंकुरण प्रतिशत, जिसको हिंदी में कहा जाता है। जब आप बीज खरीदने जाते हो तो पैकेट होता है बीज का, उसके पीछे लिखा होता है जर्मिनेशन परसेंटेज 90%, 95% ऐसे करके लिखा हुआ होता है। तो आखिर उसको निकालते कैसे हैं? तो देखिए यहाँ पे अंकुरित बीजों की संख्या, सूत्र है ये अंकुरण प्रतिशत का, अंकुरित बीजों का संख्या बटा परीक्षण के लिए लिए गए बीजों का संख्या गुने सौ, ठीक है। अब बताता हूँ ये क्या है। जैसे अंकुरित बीजों का संख्या कहने का मतलब क्या है, जैसे आपने टोटल दस बीज लिया, ठीक है। जब कोई भी बीज को खेत में बोया जाता है उससे पहले उसको घर पे उसको अंकुरण करा के देख लिया जाता है, तो उसमें मोस्टली दस पाँच या बीस, ज़्यादा से ज़्यादा बीस बीजों को सैंपल के लिए लिया जाता है अंकुरण कराने के लिए। तो मान लीजिए आपने टोटल दस बीज लिया, ठीक है, चेक करने के लिए कि कैसा यह अंकुरण हो रहा है कि नहीं हो रहा है। दस बीज लिया आपने, सॉरी दस बीज लिया आपने, और दस बीजों में से आपने इसको अंकुरित करा करके देखा तो दस बीजों में से सिर्फ सात बीज ही अंकुरित हुआ और बाकी के तीन बीज जो है वो अंकुरित नहीं हुआ। तो यहाँ पे अब फिर वही जो फार्मूला था पिछले वाला, उसी बेसिस पे इसको बैठा दीजिए। जैसे आपने टोटल कितना परीक्षण हेतु कितना बीज लिया था आपने, तो दस लिया था, ठीक है, ये हो गया नीचे। और इसके ऊपर ऐसे पाई खींच के, जिसको ऐसे तो मैं उल्टा बता रहा हूँ, हालांकि शुरू होता है ऊपर से, लेकिन आपको समझ में आसानी हो इसके लिए मैं आपको इस तरह से बता रहा हूँ। तो आपने परीक्षण के लिए कितना बीज लिया था, दस बीज लिया था, तो उसको लिख दिया नीचे। और उसमें से अंकुरित कितना हुआ, अंकुरित बीजों का संख्या कितना है, तो सात है, तो आप ऐसे कर देंगे और यहाँ पे सौ से गुना करा देंगे तो आपका प्योरिटी परसेंटेज किसी भी सीड का निकल करके आ जाएगा। और मैं आशा करता हूँ मैं तो इतना ही करा रहा हूँ और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो इसको सोल्व करके अपना परसेंटेज भी निकाल लिए होंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका purity percentage of seed, sorry germination percentage of seed, ये फार्मूला हो गया, ठीक है। अंकुरित बीजों की संख्या बटा परीक्षण हेतु लिए गए बीजों का संख्या गुने सौ, इसको रट्टा मार के सूत्र को याद कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि सूत्र समझ समझा कम जाता है, इसको याद किया जाता है और इसी को याद करने के बाद किसी भी मैथ को सोल्व किया जाता है। तो आप इसको याद कर लीजिएगा। और आगे बढ़ता हूँ और आगे आपको बताता हूँ टेट्राजोलियम क्लोराइड परीक्षण, ये क्या होता है दोस्तों? टेट्राजोलियम क्लोराइड परीक्षण, देखिए बीज में कई तरह के परीक्षण किया जाता है, ठीक है, लेकिन उसमें एक जो टेट्राजोलियम क्लोराइड परीक्षण होता है ये काफ़ी पॉपुलर है और इसको काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल आपके भाषा में, जैसे सभी टॉपिक्स को क्लियर कराया इसको भी कराऊंगा, और आप लोग बोर मत होइएगा वीडियो को देखते देखते कि सर ने इतना लंबा वीडियो बना दिया, ज़्यादा है तो ज़्यादा है तो कोई बात नहीं, लेकिन ज़्यादा है तो आपके फ़ायदे भी ज़्यादा ही होंगे, ठीक है। चलिए फिलहाल बात करते हैं टॉपिक पर और टेट्राजोलियम क्लोराइड परीक्षण को समझ लेते हैं। तो देखिए आप यहाँ पे जीवन क्षमता परीक्षण के लिए बीज के भ्रूण को एक प्रतिशत दो तीन पाँच ट्राइफिनाइल टेट्राजोलियम क्लोराइड के घोल से कुछ घंटों तक उपचारित करते हैं। जीवित बीजों में श्वसन होता है। रंगहीन टेट्राजोलियम क्लोराइड भ्रूण के संपर्क में आने से भ्रूण की जीवित कोशिकाओं को लाल रंग में बदल देता है। अब यहाँ पे समझिए, यहाँ पे कहा जा रहा है कि जब आप एक परसेंट टेट्रा एक percent two three five triphenyl tetrazolium chloride, यहाँ पे केमिकल का नाम लिखा हुआ है, घबराना नहीं है। एक परसेंट जो है क्वांटिटी बता रहे हैं, यानी एक परसेंट आप two three five tetra sorry triphenyl tetrazolium chloride के घोल से बीजों को कुछ घंटे तक उपचारित करते हैं, यानी बीजों को जैसे ये केमिकल हो गया दो तीन पाँच ट्राइफिनाइल एक परसेंट इसका घोल बनाना है, यानी तो एक परसेंट इसके घोल में जब आप बीजों को डालेंगे उपचारित करने के लिए तो क्या होगा, जो भी बीज होंगे, जो जो स्वस्थ बीज होंगे, जो अंकुरित होने लायक बीज होंगे, उसमें उसमें श्वसन होगा और वही श्वसन होने के चलते क्या होगा, जो बीज का भ्रूण होता है जीवित कोशिकाओं को लाल रंग में बदल देता है। तो यही हुआ आपका टेट्राजोलियम क्लोराइड परीक्षण। जब आप इस केमिकल में बीजों को उपचारित करते हैं तो जो जो भी जीवित वो बीज होते हैं वो, वो उसका जो भ्रूण होता है वो लाल रंग में बदल जाता है। तभी आपको पता चल पाता है कि जो बीज का कलर लाल हो गया वो स्वस्थ बीज है, उसका अंकुरण ठीक ठाक होगा, और जिसमें नहीं हुआ वो बीज सही नहीं है। तो यही होता है आपका टेट्राजोलियम क्लोराइड परीक्षण, और मैं आशा करता हूँ ये भी आपको समझ में आ गया ही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बीज की प्रसुप्ति, डोरमेंसी ऑफ सीड, ठीक है। ये भी जो टर्म है डोरमेंसी, आपने सुसुप्तावस्था में कई सारी कई जगह सुना होगा, और आज बता भी देता हूँ ये होता क्या है। तो कुछ फसलों के बीज अंकुरण के अनुकूल आवश्यकताओं के मिलने पर भी अंकुरित नहीं होते हैं। अंकुरण ना होने का मुख्य कारण बीजों का भ्रूण अवस्था, बीजों का भ्रूण प्रसुप्ति अवस्था में होना पाया जाता है। जैसे आपने सब कुछ जो है कंडीशन को बढ़िया से जितना चाहिए उतना किया, ठीक है, लेकिन फिर भी बीज का अंकुरण नहीं हो पाया, तो इसका कारण क्या हो सकता है? इसका कारण यही है कि वो बीज जो है वो डोरमेंसी पीरियड में है, ठीक है, यानी वो बीज जो है वो प्रसुप्ति अवस्था में है। अब आगे समझते हैं, जैसे बीज जो है सब कुछ अनुकूल परिस्थितियों में नहीं, अगर अंकुरण नहीं हुआ उसमें, तो कभी-कभी क्या होता है, वो बीज होता है जो वो डोरमेंसी पीरियड में होता है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे खरपतवार होता है खेत में, कई जो खरपतवार होते हैं, जो रबी फसल के खरपतवार होते हैं वो रबी फसल के सीजन में ही ऑटोमेटिक क्यों उग जाते हैं, और जो खरीफ फसल में जैसे धान वगैरह में जो खरपतवार मक्का में उगते हैं वो मक्का के सीजन में ही क्यों उगता है? तो वो जो बीज होता है, जैसे आपने खरीफ फसल की कटाई कर ली, जैसे धान वान का कटाई कर लिया आपने मक्का का, तो जो खरपतवार का बीज होता है, क्योंकि धान के साथ खरपतवार भी पक जाता है, मैच्योर हो जाता है, उसका बीज खेत में ही रह जाता है, लेकिन फिर भी वो जो बीज होता है वो अगले साल धान के सीजन में ही उगता है, गेहूं के सीजन में नहीं उगता। तो वो बीज तब तक जब तक नहीं उगता वो उसको क्या कहेंगे, उसको डोरमेंसी पीरियड कहते हैं। मैं ऐसा करता हूँ ये टर्म भी आपको अच्छे से समझ में आ, आ, आ गया होगा। जैसे जो बीज होता है सब कुछ वही खेत होता है, लेकिन वो धान के सीजन में उगने वाला बीज जो होता है खरपतवार का, वो धान के सीजन में ही उगता है, गेहूं के सीजन में नहीं उगता। तो वो जो बीज नहीं उगता है उस अवस्था को डोरमेंसी कहा जाता है, यानी प्रसुप्ति कहा जाता है। ठीक है, मैं आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चल आ, आ गए हम लोग। और यहाँ पे है बीज में प्रसुप्ति अवस्था निम्न कारणों से हो सकती है। जैसे मैंने आपको बताया प्रसुप्ति अवस्था होता क्या है, अब इसका कारण क्या हो सकता है। कारण इसका हो सकता है अंकुरण निरोधी कारक, ठीक है, और जो मैंने बताया उस पर तो यही लागू होता है अंकुरण निरोधी कारक। और कभी-कभी क्या होता है, सब कुछ कंडीशन सुटेबल हो फिर भी नहीं होता है, तो उसमें बीजावरण जो होता है वो कठोर हो जाता है, टफ हो जाता है, वो अंकुरण को बाहर आने ही नहीं देता है। और नेक्स्ट है बीजों में वृद्धि कारक पदार्थों की अनुपस्थिति। जैसे बीज होता है, जो कोई भी सीड होता है, उसमें वृद्धि कारक पदार्थ जो होते हैं वो अगर एब्सेंट रहेंगे तो बीज नहीं जर्मिनेट हो पाएगा। ठीक है, और ये तो इसका रीज़न था। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है बीजों का वास्तविक मान यानी रियल वैल्यू ऑफ सीड। तो बीजों का वास्तविक मान ये भी, इसको भी बार बार पूछा जाता है सभी परीक्षाओं में। और मैं आपको जो बता रहा हूँ ना, ये सिर्फ आपके सेमेस्टर एग्जाम के लिए ही नहीं है। आप किसी तरह के भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हो ना, चाहे किसी तरह का, तो ये वीडियो लेक्चर आपके फ़ायदे के लिए है। ठीक है, चलिए मैं बात करता हूँ रियल वैल्यू ऑफ सीड्स का। तो यहाँ पे आप देखिए, फसल की किन्हीं दो जातियों की उत्तमता का पता लगाने के लिए, ठीक है, इसका कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ। फसल की किन्हीं दो जातियों की उत्तमता का पता लगाने के लिए कि कौन सी जाति का बीज उत्तम है, बीज का उसका वास्तविक मान ज्ञात करते हैं, जिससे जिस जाति का वास्तविक मान अधिक होता है वही बीज उत्तम होता है। यहाँ पे अब मैं आपको समझाता हूँ आपके भाषा में, मैंने तो परिभाषा पढ़ा, जो इसका जो मैंने शब्दार्थ था वो अब मैंने आपको बताया शब्द का अर्थ कि ये क्या होता है बीज का वास्तविक मान। लेकिन अब आप, आपको बताता हूँ, जैसे दो बीजों के, जैसे एक ही किसी एक ही प्रजाति के दो प्रकार के बीजों, जैसे गेहूं का बीज होता है कई प्रकार का होता है, जैसे उनतीस सड़सठ होता है, तीन सौ तैंतालीस होता है, एक सौ चौवन होता है, बासठ होता है। तो अब मान लीजिए कि आपको, आपके पास दो ऑप्शन है कि आप तीन सौ तैंतालीस वाला गेहूं बोइएगा या फिर उनतीस सड़सठ गेहूं का बुआई करिएगा। तो ये किसी एक ही प्रजाति के, ठीक है, फसल की किन्हीं दो जातियों की उत्तमता का पता लगाने के लिए कौन सी बीज उत्तम है, तो मैंने आपको उदाहरण के लिए बताया तीन सौ तैंतालीस और उनतीस सड़सठ आपके पास गेहूं है। तो इन दोनों में से अगर आपको निर्धारित करना हो कि कौन सी बीज बोना है तो आप दोनों में कंपेयर करेंगे, दोनों में, ठीक है।
जिस जैसे जिस जाति का वास्तविक मान ज़्यादा निकल निकल करके आएगा वही बीज उत्तम होगा। और वास्तविक मान निकालते कैसे, कैसे पता चलेगा कि 343 वाला बीज बीज जो है वो उत्तम है या फिर उनतीस सड़सठ वाला बीज उत्तम है, तो आइए आपको यहाँ पे बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वास्तविक मान निकालने का सूत्र क्या होता है, अंकुरण प्रतिशत गुना शुद्धता प्रतिशत, जो कि मैंने इस वीडियो में आपको पहले बताया। तो अंकुरण प्रतिशत दोनों का निकालना है, फिर शुद्धता प्रतिशत निकालना है, और दो अंकुरण प्रतिशत गुना शुद्धता प्रतिशत बटा सौ कर देंगे तो दोनों के लिए दोनों को अलग अलग करना पड़ेगा। जैसे एक बार आपको 343 गेहूँ, फॉर एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, आपके पास दो गेहूँ की वैरायटीज़ है, 343 और उनतीस सड़सठ फॉर एग्जांपल के लिए। तो आप दोनों का पहले जर्मिनेशन परसेंटेज निकालेंगे, फिर प्योरिटी परसेंटेज निकालेंगे, और दोनों का निकालने के बाद जो दोनों आएगा उसमें गुना करा देंगे और उसके बटे में सौ कर देंगे, तो बीज का बीज दोनों बीजों का वास्तविक मान अलग अलग निकल करके आएगा, और जिसका अधिक हो उसी बीज को बोइएगा, क्योंकि बीजों का उत्तमता का पता लगाने के लिए ही बीजों का वास्तविक मान ज्ञात किया जाता है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा, यानी बीजों का वास्तविक मान दो बीजों को में कंपेयर करके जो अच्छा होता है उसको लगाने के लिए किया जाता है। देखिए यहाँ पे एक और चीज़ लिखा हुआ है, बीज का वास्तविक मान बीजों की भौतिक शुद्धता तथा बीजों की अंकुरणशीलता दोनों शामिल होता है। इसमें इसमें दोनों शामिल होता है, भौतिक शुद्धता और अंकुरण प्रतिशत दोनों शामिल होता है। मैंने आपको ऊपर बता भी दिया, और ये दोनों को निका कैसे निकाला जाता है ये भी मैंने आपको बताया है इसी वीडियो में। मैं कुल मिलाकर कहूँ तो इस वीडियो में जो भी आप समझ समझ रहे हो, सुन रहे हो, एक भी फालतू का नहीं है, आपके सिलेबस वाले हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सीड ट्रीटमेंट बिफोर सोविंग। तो जैसे सीड ट्रीटमेंट बिफोर सोविंग, अब इसको बताता हूँ। बीज बीज उपचार बोने से पहले, यानी बोने से पहले बीजों का उपचार। तो देखिए बीज उपचार के तीन विधियाँ होता है, ठीक है, भौतिक विधियाँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे भौतिक विधि में क्या क्या आता है, सॉरी, बीज उपचार, बीज का उपचार करने के लिए कई सारी विधियाँ होता है, इसमें जिसमें एक शामिल है भौतिक विधियाँ, ठीक है, और एक रासायनिक भी होता है जिसमें केमिकल का यूज किया जाता है, फंजीसाइड्स का। तो मैं आपको बताऊंगा भौतिक विधियाँ जो है उसमें क्या क्या आता है। तो बीज बीज उपचार, बीज का उपचार करने के लिए भौतिक विधियाँ जो है उसमें बीजों को गर्म पानी में, गर्म पानी से उपचार किया जाता है या फिर सौर उष्णता उपचार किया जाता है। जैसे कोई आपको बीज बोना है खेत में, तो अगर बीज में ऐसा लगता हो कि कोई इसमें जो सीड बॉर्न डिजीजेस डिजीजेस होते हैं, जैसे बीज से उत्पन्न होने वाली बीमारियां होते हैं, या फिर अदर जो कैसे कीड़े कीड़े हैं या फिर कुछ भी हैं, तो उसको ख़त्म करने के लिए हल्का गर्म पानी करके भी बीजों को उपचारित किया जाता है, ठीक है, और उसको धूप में सुखा करके भी बीजों को उपचारित किया जाता है ताकि बीज में जो ज़्यादा अगर नमी हो तो नमी सूख के बराबर हो जाए और कोई भी उसमें फंगस वगैरह लगा हो तो वो धूप में जा कर के ख़त्म हो जाए। तो ये हो गया आपके भौतिक विधियाँ, ठीक है, गर्म पानी से उपचार और सौर उष्णता उपचार। और आगे है रासायनिक विधियाँ, ठीक है, यानी केमिकल मेथड। इसमें क्या है, कवकनाशियों के घोल से बीज का उपचार, ठीक है। तो कवकनाशियों के घोल से बीज का उपचार किया जाता है इसमें, किसमें, रासायनिक विधियाँ में, ठीक है, फंजीसाइड से किया जाता है। और कवकनाशियों के धूली से बीजों का उपचार, जो कवकनाशी है उसको घोल करके भी बीजों को उपचारित किया जाता है। और जो कवकनाशी का जो धूल होता है ना, डस्ट होता है, उससे भी बीजों को उपचारित किया जाता है। और इससे इसी में एक और तीसरा है इसमें गोदामों में धूम्रण यानी फ्यूमिगेट इन, और जो गोदाम होता है जिसमें बीज रखा जाता है उसमें क्या किया जाता है, धूम्रण किया जाता है, फ्यूमिगेट किया जाता है केमिकल्स को, फंजीसाइड्स को, जिससे क्या होता है जितने भी बीज में बीमारियां या फिर जिससे उत्पन्न होने वाली बीमारियां होता है वो ख़त्म हो जाता है और इन रसायनों के चलते, फंजीसाइड्स के चलते। तो यहाँ पे हो गया treatment of seed before sowing यानी बोने से पहले बीजों का उपचार। और अगला है बीज संबंधित कुछ अन्य परिभाषाएं, ठीक है। तो कुछ अन्य परिभाषाएं, मैंने कई सारी परिभाषा आपको बता भी दिया और मैं आशा करता हूँ कि आप इसको लिख भी रहे होंगे अपनी कॉपी पर। और हाँ, अगर आपको बता दूँ, अगर आप लिख भी नहीं रहे हो और अगर आपको bsc agriculture के AGRONOMY सब्जेक्ट का टोटल पीडीएफ नोट्स चाहिए, बिल्कुल पीपीटी और वर्ड वाला, तो आप मेरे से कांटेक्ट करके आप इस पीडीएफ को खरीद सकते हैं। और हाँ, खरीद सकते हैं, ये मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें कुछ आपको शुल्क चुकाना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आप लिख रहे हैं, लिखने में समर्थ हैं तो फिर ठीक है, और नहीं लिख रहे हैं तो भी आप इसको बिल्कुल डिजिटल रूप में आप अपने मोबाइल में पढ़ सकते हो। तो उसके लिए आपको कुछ पैसे पे करने होंगे। चलिए फिलहाल बात करता हूँ टॉपिक पर और समझते हैं बीज संबंधित कुछ अन्य परिभाषाएँ। यहाँ पे है उन्नत बीज, ठीक है। उन्नत बीज वैसा बीज जो अनुवांशिक व भौतिक रूप से शुद्ध हो, उन्नत बीज कहलाता है, ठीक है। अब मैंने आपको पहले बताया था भौतिक शुद्धता क्या होता है और अनुवांशिक शुद्धता भी इशारों इशारों में मैंने आपको बता ही दिया था। इसे उन्नत बीज क्या होता है, वैसा बीज जो अनुवांशिक व भौतिक रूप से शुद्ध हो, अनुवा उत्तम बीज कहलाता है। तो अब बताता हूँ बीज का भौतिक शुद्धता, तो जैसे आपको पता है जो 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 दिख जाता है, जैसे बीज हो वो शुद्ध है कि नहीं वो दिख जाता है, भौतिक शुद्धता उसे पता चलता है कि बीज में कोई दूसरा फसल का बीज नहीं है, खरपतवार का बीज नहीं है, धूल का नहीं है, तो बीज का भौतिक शुद्धता में आता है। और अनुवांशिक शुद्धता जो आपको दिखता नहीं है लेकिन वास्तव में वो उसमें वो बीज में होता है अशुद्धता, जो अगर निकल जाए तो बीज शुद्ध हो जाता है। जैसे मैंने आपको बताया कई सारे जो बीज होते हैं उसमें कुछ रोग के जो जैसे सीड बॉर्न डिजीजेस जितने भी होती हैं उसमें जो रोग होने, बीज से जनित जो रोग होता है उसके जो क्या बोलते हैं उसको, जैसे जैसे कोई फंगस से बीज उत्पन्न होता है ना, तो उस फंगस का जो स्पोर होता है वो बीज में ही रह जाता है, ठीक है, वो ख़त्म नहीं होता। जब आप उस बीज को लगाएंगे आगे तो फिर से उत्पन्न हो जाता है। अगर बीज अनुवांशिक रूप से शुद्ध हो, और अनुवांशिक शुद्धता का मतलब ये भी होता है कि बीज में कोई अशुद्धता ना हो और बीज का जो और जिस प्रजाति का बीज लगा रहे हो वही बीज हो। जैसे आपने उनतीस सड़सठ गेहूँ बोया, ठीक है, वो अनुवांशिक शुद्धता यह निर्धारित करता है कि वो जो भी फसल उससे उगेगा, अंकुरण होगा, वो उनतीस सड़सठ ही उससे उगेगा। तो ये हो गया अनुवांशिक शुद्धता। तो जो बीज अनुवांशिक और भौतिक दोनों रूप से शुद्ध हो वो उत्तम बीज कहलाता है, ठीक है। और आप साधारण तौर पे कभी कभी किसी जाना बीज के दुकान पे तो देख लेना किसी भी पैकेट को उठा करके उसके पीछे जर्मिनेशन परसेंटेज और फिजिकल प्योरिटी परसेंटेज और साथ ही साथ आ, जो जेनेटिकल प्योरिटी होता है वो भी आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है शुद्ध बीज। शुद्ध बीज क्या होता है, देखिए अपनी जाति के पूर्णतया अनुरूप विशेषताएं रखने वाले बीज को शुद्ध बीज कहा जाता है, ठीक है। अपने जाति के पूर्णतया अनुरूप विशेषताएं रखने वाले बीज शुद्ध बीज कहलाता है। जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप जिस प्रजाति के बीज बो रहे हो, जैसे गेहूं में भी कई सारी प्रजातियां हैं, ठीक है, तो आप गेहूं में जिस प्रजाति के बीज, जैसे एक सौ सतासी डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी है, आप उसको लगा रहे हो तो ये जो उससे पौधे उगेंगे वो एक सौ सतासी ही होंगे और एक सौ सतासी उगेंगे तो समझिए कि आपने जो बीज लगाया था वो शुद्ध बीज था, बस, ठीक है। और नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है बीजों के प्रकार, ठीक है। भाई बीज के बारे में पढ़ रहे हैं तो बीजों बीजों के जितने प्रकार होते हैं उसके बारे में भी पढ़ना उतना ही ज़रूरी है। और ये टॉपिक जो है थोड़ा और ज़्यादा ट्रेंडिंग है, इसमें टैग कलर्स वगैरह जो होता है आपने साधारण तौर पे सुना होगा, लेकिन मैं आपको बता भी दे रहा हूँ। चलिए, ये जो है उत्पादन के आधार पर बीजों को निम्न वर्गों में विभक्त किया गया है, ठीक है। उत्पादन के आधार पर यहाँ पे कहा जा रहा है, ठीक है, on the basis of production. चलिए यहाँ पे पहला जो बीज होता है देखते हैं न्यूक्लियर सीड। क्या आपने इससे पहले नाम सुना था न्यूक्लियर सीड का? नहीं तो कोई बात नहीं, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। न्यूक्लियर सीड ये जो है एक बीज का प्रकार है उत्पादन के आधार पे, ठीक है, जिसको नाभिकीय बीज कहा जाता है हिंदी में, ठीक है। और इस बीज का टैग कलर का बात करें तो ये बीज जो होता है ये सबसे पहला बीज होता है। इससे क्या होता है मैं आपको थोड़ा सबसे पहले बता दूं, पहले सबसे पहला जो बीज होता है वो न्यूक्लियर सीड होता है, यानी नाभिकीय बीज होता है, और इसको आम किसान अपने खेत में नहीं उगाता है, ठीक है। ये वैज्ञानिकों के लिए होता है, रिसर्चर्स के लिए होता है। उसके बाद न्यूक्लियर सीड के बाद इसी सीड से यानी न्यूक्लियर सीड से ब्रीडर सीड का प्रोडक्शन किया जाता है, यानी नाभिकीय बीज से प्रजनक बीज को उत्पादित किया जाता है, और प्रजनक बीज यानी ब्रीडर सीड से फाउंडेशन सीड यानी आधार बीज का उत्पादन किया जाता है। ना इसको कोई किसान बोता है, ना इसको कोई किसान बोता है, यानी nuclear seed, breeder seed, foundation seed को किसान अपने खेत पे नहीं लगाता है। ये क्या होता है, बड़े बड़े फार्मों के लिए होता है, जहाँ पे बीज प्रोडक्शन, सीड प्रोडक्शन होता है, वहाँ के लिए ये बीज होते हैं। और फाउंडेशन सीड से रजिस्टर्ड सीड का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। आप ये देखते रहिएगा ये साइकिल कैसे चल रहा है। ये जो न्यूक्लियर सीड सबसे पहले होता है ये सबसे शुद्ध बीज होता है, ठीक है, सबसे शुद्ध बीज, हंड्रेड परसेंट इसमें जेनेटिकल प्योरिटी होता है, आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हैं। और इससे ब्रीडर सीड का प्रोडक्शन होता है, और इससे फाउंडेशन सीड का प्रोडक्शन होता है, और फाउंडेशन सीड से रजिस्टर्ड सीड का, और तब जा कर के सर्टिफाइड सीड बनता है, जिसको आम किसान अपने खेत पे लगाता है, उगाता है, ठीक है। अब इसके बारे में जान लीजिए न्यूक्लियर सीड क्या होता है, तो इसमें इसका टैग का कोई कलर नहीं है, ठीक है। आपने सुना होगा कि जो प्रमाणित बीज होता है यानी सर्टिफाइड सीड, इसका टैग कलर ब्लू होता है, सही बात है, आगे बताऊंगा अभी। तो इस तरह से अगर बात करें न्यूक्लियर सीड का तो इसका कोई टैग का कलर नहीं होता है, और इसमें जो है जेनेटिकल प्योरिटी हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है। ये सौ परसेंट जो है ये आपके शुद्ध बीज होते हैं। और इससे फिर जो प्रोडक्ट प्रोडक्शन होता है ब्रीडर सीड प्रजनक बीज, इसके टैग कलर का बात करें तो प्रोडक्शन सीड सॉरी ब्रीडर Seed, इसके टैग का कलर जो होता है वो गोल्डन येलो होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जिस तरह से जिसमें जिस बैकग्राउंड में लिखा हुआ है बिल्कुल इसी यही इसी कलर में होता है। तो breeder seed golden yellow colour का टैग से पहचाना जाता है, ठीक है। और प्रोजेनी ऑफ न्यूक्लियर Seed मैंने आपको बता ही दिया कि सब एक दूसरे के उत्पाद होते हैं। और फाउंडेशन Seed की आप बात करें तो फाउंडेशन Seed जो होता है इसके टैग कलर का, इसके टैग का कलर वाइट होता है, ठीक है। और ये प्रोजेनी ऑफ ब्रीडर Seed होता है, ठीक है। और देखिए इसका प्रोडक्शन कौन करता है, public and private sectors under the supervision of C S A, ठीक है, सॉरी एस सी ए। तो ये जो होता है बड़े बड़े फार्मों पे रिसर्चर्स के द्वारा जहाँ पे बीज उत्पादन होता है, जहाँ पे बीज का प्रगुणन होता है, वहाँ पे ये सब बीज का उत्पादन होता है। और इससे जब फाउंडेशन Seed का आगे का बात करें तो इसके बाद आता है रजिस्टर्ड Seed, ठीक है। तो रजिस्टर्ड Seed का टैग कलर का बात करें तो इसके जो इसके इसका जो टैग लगा होता है बोरियों पर, पैकेट्स पर, इसका टैग का कलर होता है पर्पल, ठीक है, पर्पल होता है। ये प्रोजेनी ऑफ फाउंडेशन Seed होता है। और इसके बाद जो होता है आपका जो हम लोग साधारण खेतों में उगाते हैं वो होता है सर्टिफाइड Seed, यानी प्रमाणित बीज। और प्रमाणित बीज जो होता है इसके टैग का कलर ब्लू होता है। आप साधारण किसी बीज या खाद, आप साधारण कभी खाद बीज के दुकान पे जाना तो अब किसी भी बीज के पैकेट को उठा करके देखना, उस पर जिस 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 कलर के बैकग्राउंड में लिखा होता है बीज का प्योरिटी परसेंटेज, बीज का वैरायटी, तो आप जब भी देखना वो ब्लू कलर पे ही होगा अगर बीज प्रमाणित होगा तो, ठीक है। और सभी दुकानों पे तो प्रमाणित बीज ही मिलता है ताकि किसान अपने खेत पे लगा सके। तो सर्टिफाइड Seed का जो टैग कलर होता है वो ब्लू होता है, ठीक है। और ये प्रोजेनी ऑफ रजिस्टर्ड Seed होता है। और नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है बुआई की विभिन्न विधियाँ एवं उसका वर्गीकरण। तो यहाँ पे देखेंगे तो बीज एवं उसकी बुआई का बात हो रहा है तो भाई बुआई के बारे में भी थोड़ा जान लीजिए। क्लासिफिकेशन ऑफ सोइंग मेथड्स, तो इसको मोटे तौर पे आपको बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए बुआई की विधियों का बात करें तो बुआई जो होता है ये तीन प्रकार का होता है। पहला होता है सोइंग, दूसरा होता है प्लांटिंग और तीसरा होता है ट्रांसप्लांटिंग। अब आपको समझा दूं पहले बुआई का मतलब क्या होता है। बुआई का मतलब होता है जैसे आपने किसी भी साधारण बीज को लिया, जैसे किसी भी ट्रू Seed को लिया, धान का, गेहूं का, मक्का का या कुछ भी का, उसको खेत में आपने या फिर सीड ड्रिल के माध्यम से या फिर आप उसको ऐसे छिड़क करके ब्रॉडकास्टिंग मेथड से आप उसको बो दिया तो वो बुआई कहलाएगा। वहीं रोपण का बात करें तो कई सारी फसलें जो होता है उनका रोपण किया जाता है, ठीक है। और कई सारी जो फसलें होते हैं उनका उनका भी रोपण किया, प्लांट सॉरी यहाँ पे प्लांटिंग लिखा हुआ है, ठीक है। बुआई के बाद प्लांटिंग है। और रोपण क्या होता है, जिस कई सारी फसलों को रोपित किया जाता है, प्लांटिंग किया जाता है और कई सारी फसलों को ट्रांसप्लांटिंग किया जाता है। तो रोपण और प्रत्यारोपण कहा जाता है जिसको, इसको प्लांटिंग रोपण और ट्रांसप्लांटिंग और प्रत्यारोपण कहा जाता है। तो कई सारे जो जैसे धान का फसल हो गया, फिर कई सब्जी का फसल जैसे मिर्च हो गया, टमाटर हो गया, उसको हम लोग ट्रांसप्लांटिंग करते हैं, यानी कहीं उसके बीज एक जगह इकट्ठा, उसका बीज पहले उगा लेते हैं और जब बीज निश्चित साइज का आकार का हो जाता है तो उसको उखाड़ करके पूरे खेत में लगा दिया जाता है, ठीक है। टमाटर का बीज डायरेक्ट खेत में वहाँ नहीं नहीं लगाते जहाँ पे उसको प्रोडक्शन करते हैं, अलग लगाया जाता है सीड बेड में और तब जा करके उसको खेत में अलग अलग छिड़क करके उसका प्रोडक्शन किया जाता है। तो देखिए बुआई, प्लांटिंग और ट्रांसप्लांटिंग का हमने जिक्र किया और आपको बताया था कि बुआई जो होता है वो दो तरह से किया जाता है, छिटकवा विधि यानी ब्रॉडकास्टिंग मेथड और पंक्तियों में बुआई। अब पंक्तियों में जो बुआई किया जाता है उसमें भी कई प्रकार है, जैसे समतल खेत में बुआई, कुंड में बुआई, ठीक है। उदाहरण के लिए आप गन्ना देख सकते हैं, गन्ना जो होता है उसको कुंड में बोया जाता है, ठीक है। और डोलियों पर बुआई, ठीक है, ये एक प्रकार है किसका, ये पंक्तियों में बुआई का प्रकार है। अब आप देखते जाइए इस इसके जाल को समझते जाइए कितना ये कैसे कैसे करके लिखा हुआ है यहाँ पे। तो बात करें समतल खेत में बुआई का, तो समतल खेत में जो बुआई होता है वो वो भी तीन प्रकार का होता है। अब प्रकार समझते जाइएगा। समतल खेत में बुआई जो होता है वो तीन प्रकार का होता है, देसी हल से बोया जाता है, डेवलर से बोया जाता है, या फिर सीड कम फर्टिलाइजर ड्रिल से, सॉरी बीज ड्रिल से बोया जाता है, ठीक है। और जो बीज ड्रिल होता है वो उसका भी दो प्रकार होता है, बीज ड्रिल और बीज कम फर्टिला उर, बीज कम उर्वरक ड्रिल, ठीक है, सीड कम फर्टिलाइजर ड्रिल। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। मैं आपको बताऊँ आपके आसानी के लिए आपको इसको याद करना है। आप इसको याद करने के लिए अभी याद हो सके तो कर लीजिए, या फिर अपने कॉपी पर नोट कर लीजिए, और नहीं होगा तो बस आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और याद करते रहिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और बात करें डोलियों पर बुआई का, तो अब जो डोलियों पर बुआई है वो कैसे किया जाता है, इसकी विधियों का चर्चा करें तो देखिए डोलियों पर बुआई यानी सोइंग ऑन रोड्स, तो ये होता है मेढ़ों पर बुआई करना। जैसे आलू की बुआई करना क्या है, ये डोलियों पर बुआई किया जाता है आलू का, ठीक है, मेढ़ों पर। और मेढ़ रूप चौड़ी पट्टियों पर बुआई, ठीक है, ये भी इसका प्रकार होता है। और अगला है कुंड सिंचित उच्च पट्टी बुआई पद्धति यानी furrow irrigated raised bed planting system. अब आप लोग इसको समझ लीजिएगा। और चलिए नेक्स्ट स्लाइड में मैं चलता हूँ। नेक्स्ट स्लाइड है, यहाँ पे आप पढ़ेंगे तो आपको जो पहले वाला बुआई का विधियाँ था और बेहतर समझ में आ जाएगा। पहला है बुआई, ठीक है, पहला था बुआई, दूसरा है वानस्पतिक रोपण यानी प्लांटिंग, और तीसरा है ट्रांसप्लांटिंग यानी पौधरोपण, ठीक है। अब यहाँ पे समझिए इन तीनों को, तीनों में अगर तुलना किया जाए तो आप समझ जाएंगे कि तीनों आखिर होता क्या है। तो ये पहला तुलना है, यह बीज को तैयार खेत में बोया जाता है, ठीक है। जो बीज होता है, बुआई का मतलब क्या होता है, तैयार खेत है पहले से जोत करके उसमें आपको बुआई करना है, ठीक है। और वहीं बात करें वानस्पतिक रोपण का, तो इस तो इसमें पौधों के वानस्पतिक भागों जैसे कंद अथवा तने के टुकड़ों को बीज के रूप में उपयोग किया जाता है। जैसे गन्ना जो होता है वो एक क्या वो क्या होता है, वानस्पतिक भाग होता है गन्ना का, उसको रोपित किया जाता है खेत में, प्लांटिंग किया जाता है। और अगला देखें ट्रांसप्लांटिंग का, पौधरोपण का, तो उसमें खेत के किसी छोटे हिस्से में तैयार पौधे को उखाड़कर पुनः नए खेतों में बोया जाता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया भी था। नेक्स्ट है, यह अनाज तथा दालों वाली फसलों में अपनाया जाता है, ठीक है। साधारण तौर पे अनाज और दाल वाली फसलों में हम लोग बुआई करते हैं। और बात करें वानस्पतिक रोपण का, तो यह गन्ना, आलू, पुदीना जैसी फसलों में अपनाया जाता है। जो आलू का बुआई होता है उसको रोपण किया जाता है, ठीक है, उसका वानस्पतिक रोपण होता है। और नेक्स्ट है ट्रांसप्लांटिंग का, यह सब्जियों की फसलों, तंबाकू तथा धान में अपनाया जाता है, जिसे मैंने आपको पहले बताया भी था। ट्रांसप्लांटिंग में कहीं एक जगह बीज को तैयार किया जाता है, फिर उसको खेतों में बोया जाता है। और नेक्स्ट है फसल बुआई कतार तथा छिटकवा दोनों तरह से की जाती है, जो कि विधियों में भी आपको पढ़ने को मिला। तो इसको छिटकवा विधि से भी बोया जाता है और कतार में भी बोया जाता है। यह यह कतार में ही की जाती है। जो प्लांटिंग होता है ना और वानस्पतिक रोपण, उसको सिर्फ कतार में ही लगाया जाता है और यह भी कतार में ही की जाती है, यानी ट्रांसप्लांटिंग भी कतार में किया जाता है। लेकिन धान का तो साधारण पौधा हम लोग रोपाई करवाते हैं, उसको बिना लाइन के भी लगवा देते हैं और उसको जब उसको लाइन में लगवाते हैं तो प्रोडक्शन ज़्यादा मिलता है। ये जो होता है ये आपका साइंटिफिक मेथड होता है लाइन में किसी चीज़ का प्लांटिंग और ट्रांसप्लांटिंग कराना। और नेक्स्ट है बात करें यहाँ पे चौथा का, तो चार नंबर पे जो यहाँ पे डिफरेंस लिखा हुआ है, यह बड़े आकार के बीजों में की जाती है। बुआई जो होता है, जिस जिस भी फसल का बीज बड़े बड़े आकार में होते हैं उसमें बुआई अपनाए, बुआई वाली क्रिया, बुआई की विधि अपनाई जाती है। और यह उन फसलों में अपनाई जाती है जिनके बीज सुगमता से प्राप्त नहीं होते। भाई आप अब साधारण तौर पर सोचिए, आलू आलू का तो कोई बीज ही नहीं होता धान गेहूं जैसा, तो जिसका बीज ही बीज ही ना मिले उसको तो आप लोग रोपण ही करिएगा, ठीक है। जैसे आलू के जो हम लोग खेत में लगाते हैं उसको ट्यूबर के रूप में लगाते हैं, ठीक है। आलू क्या होता है, ट्यूबर होता है। और नेक्स्ट है, यह छोटे बीज वाली फसलों में की अपनाई जाती है। जैसे धान जो होता है उसका बीज छोटा होता है, ठीक है। आप साधारण तौर पर उसको छिड़क करके बोइएगा तो उतना अच्छा प्रोडक्शन नहीं होगा जितना अच्छा देगा ट्रांसप्लांटिंग के बाद। और नेक्स्ट है, बुआई सही ओट पर की जाती है, रोपण भी सही ओट पर किया जाता है और पौधरोपण प्रायः खरे पानी में किया जाता है जिससे पौधा मुरझा ना पाए, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से आप बीज और एवं उसके बुआई से संबंधित जितने भी टर्मिनोलॉजी था, जितने भी उससे प्रश्न पूछे जाते हैं, सभी को मैंने सोल्व करा दिया। और आपसे लास्ट में रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आगे इसी तरह के वीडियो देखना चाहते भी हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लीजिएगा, ठीक है। और आप मेरे को Instagram पे फॉलो कर सकते हो और हाँ, टेलीग्राम को ज्वाइन करोगे तो आपको वहाँ पे कुछ फ्री में पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक, Instagram का लिंक, सभी लिंक्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन में डला हुआ है। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपके लिए मददगार होगा। इस वीडियो को ही समाप्त करते हैं, मिलते हैं एक नई और अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।